पूरुस रात में सोने से पहले करें अधरक का सेवन फीट देखें इसका कमाल नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस बीडियो में एक ब्यादी महत्पूर जनकारी के साथ दोस्तों अधरक का इस्तमाल आमतर पर भारती कीचन में मसाले की रूप में किया जाता है इसके दीखे स्वागत के कारड अधरक का इस्तमाल हम मसाला, चाय से लेकर सबजी की करी बनाने में करते हैं चाय और खाने का स्वागत बढ़ाने के कारड इस सिपर mister food को इस्तमाल करना भी सभी लोग पसंद करते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि स्वात जोडने के साथ साथ अध्रक हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है इसलिए आप घर पर अध्रक का पानी बनाकर इसका इस्तमाल कर सकते हैं अध्रक में बिटामिन A, C, E और B कॉंपलेक्स होता है इसमें परचूर मात्रम, मैगमीसियम, फासफोरस, सिलिकान, शोडियम, आयरन, जस्ता, कैलसियम, बीटा कैरेटीन जैसे खनिज होते हैं ये सरी की इरुग प्रतदर्ज हमता को बढ़ाने में सहायता करता है तो आये जानते हैं इसके सेवन से होने वाले फायदों के बारे में पहला फायदा, प्रोइस्टेट कैंसर खत्रे को करता है कम फुरूस में इस कैंसर खत्रा सबसे ज़्यादा होता है इसलिए इसकी चपेट में आने से बचे रहने के लिए समय पर जरूरी कदम उठाना बहुत जरूरी है सहायत की बात कीज़त इसमें अलफा टोकोफेरोल यानि की बिटामिन E का एक स्वरूप होता है ये प्रोइस्टेट कैंसर के खत्रों को कम करने के लिए एक सक्क्री पोस्ट्विक तद तो माना जाता है वहीं सहद में मौजू सेलेनियम अन्य कैंसर के जोकिम से भी बचाते है इसलिए अद्रक और सहद का सेवन करने से प्रोइस्टेट कैंसर को खत्रों को कम किया जा सकता है दूसरा फायदा आज कल चाहे सांस लेना हो या पानी पीना हो या कुछ खाना हर चीज में कुछ न कुछ भी सहलेता तो हमारे सहरी की अंदर परव्यस करते है ऐसे में समय पर सहरी को डिटाक्स करना भी बहुत आवस्टक हो जाता है अन्यता बाद में एक गभीर समच्याव का कारण बन सकता है इसके लिए आप सहरी में अदरक के कुछ टुकड़े मिला कर रखें और परतेदे उन्हें चबाएं रुजाना एक अदरक का टुकड़ा सहरी के साथ चबाने से सरी का डिटाक्स होने में सहायता मिलती है तीसरा फायदा बल्ड़पेसर को करता है दूर अदरक बल्ड़पेसर कांट्रोर करने में सहायक है अदरक के जूस पीने से खून एकदम पतला रहता है इसमें गुलुकड़ की मातरा एक समान बनी रहती है बल्ड़पेसर मरीज को रोजाना इसका सेवन जरूर ही करना चाहिए चावथा फायदा अदरक के उप्चारात्मक गुर्ड हीड़दा को मजबुत बनाते है हीड़दा रोगों से बचाओ और उसके उप्चार में अकसर अदरक के तिल का उपयोग भी किया जाता है इसी ज़री बूटी के तब तो क्लेश्टाल को कम करने प्रलपेसर को डैंतित रखने रक्त प्रवा में सुधार लाने और अरुद आर्ट्रियो तथा रक्त के ठक्कों से बचाओ करने का काम भी करते हैं ये सारी चीज़े हीड़दा आगात और इस्टो के जखिम को भी कम करती हैं पाँचवा फायता इस डिटी में होता है मददगार कई बार ज़्यादा तिल मसाले वाले चीज़े को खाने के बाद या फिर ज़्यादा भारी खाना खाने के बाद एस्टीट के समस्या हो जाती है ऐसे में अद्रग बहुत ही फायदमंद है दरसल जब आप खाना खाने से पहले एक टुकड़ा अद्रग को सहद में मिला कर चबा लेते हैं तो आपको एंटा एस्टीट की तरह काम करता है और पेट में बनने वाली एस्टीट को निट्रिलाइज कर देता है इससे आपको एस्टीटी नहीं होती है और ना ही एस्टीट डिफल की समस्या होती है खास तरपर खाली पेट अद्रग का सेवन करने से स्किन पर चमक आती है साथ ही आपके दाग दब्बे भी दूर होते हैं खुसूरत इस्किन पाने के लिए सुबह खाली पेट एक अद्रग के छोटे टुकड़ को गुरूने पानी के साथ जरूर खाएं इससे अपके इसकिन पर निखार आएगा साथ हो फायदा पाचन को बनाता है मजबूत अद्रग खाने के कई फायदे हैं जिसमें पाचन पे क्रिये में सुधार भी सामिल है अद्रग कबज, पेट दर्द, पेट की एटन, मरोड वगे जिसी समस्याओं से रहत दिलाने में सहायक साबित हो सकता है वहीं ये अपच की समस्य को वटीक करने मददगार होता है इस अद्रग पर ये माना जा सकता है कि अद्रग के फायदे पेट के लिए प्रभावी होते हैं साथ ही ये पाचन को मदूद बनाने का काम भी करते हैं आठ्वा फायदा, मैगरेन की समस्य को करता है दूर मैगरेन का दर्द बहुत खतरनाक होता है इसमें आपके सीव का दर्द इस कदर बढ़ जाता है कि सहन करना मुस्किल लगने लगता है अगर आपको सीव दर्द की समस्या है तो आप अद्रग की चाय जरूर पीएं इस चाय को पीने से पुरो इस्टे डगलिंग डब जाते हैं और असनी दर से रहात मिश सकती है नवा फायदा, कर्ष्ट्रा लेवल होता है कम कच्चा अद्रग हाट के लिए कापी लाबदायक माना जाता है अद्रग के सेवन से क्लिश्ट्रा लेवल को कम किया जा सकता है अगर किसी को क्लिश्ट्रा की सिकायत हो तो उसे रुजाना कर्चे अद्रग का सेवन जरूर करना चाहिए इसके बाद दोस्तों आई ये जानते हैं कि अधरक का अधिक सेवन करने से क्या समस्या हो सकती हैं दोस्तों अधरक के ज़्यादा खाने से हमें दस्त, मुह में जलन, ढकार आना, आखों में जलन, इत्याजी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है आदरे में पैजने वाले जिंजलेन पेट में ज्यादा एसीड पैदा भी कर सकता है जो हमारे सरी में जनका काड़ भी बन सकता है मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में ऐसे किसी रच्छे जनकारी के साथ तब तक के लिए आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए जय हिंद